आपके पास vivo y20 series का कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप Screen Saver का यूज़ कैसे कर सकते हैं, कैसे उसकी सेटिंग को ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो इसके लिए आप सेटिंग पे जाएंगे, इस टाइप से ऑप्शन आएगा, स्क्रॉल कर लेंगे, डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस पे क्लिक करना है आपको, स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको Screen Saver का ऑप्शन मिल जाएगा, क्लिक कर लेंगे। बाय डिफ़ॉल्ट अगर ये ऑन है तो आप यहाँ पे किसी को ऑफ़ करना है तो ऑफ़ कर लेंगे। वैसे तो मैं रेकमेंड करूँगी कि आप ऑन कर लें इसको। ऑन करने के बाद अगर क्लॉक सेट है तो कुछ इस टाइप से दिखता है चार्जिंग पे लगाते वक्त या फिर फ़ोन को पीसी वगैरह से कनेक्ट करते वक्त। अब ये हो इसलिए ज़रूरी होता है ना कि ऐसा होता है ना कि हाथ हाथ लग जाता है अंधेरे में हाथ फ़ोन चार्जिंग करते वक्त, तो जब स्क्रीन पे Screen Saver लगा रहेगा तो आपको दिख जाएगा कि हाँ फ़ोन है, तो आप आपका जो फ़ोन है वो प्रोटेक्ट रहेगा। आप इस पर क्लिक करेंगे तो अभी करंट में ये क्लॉक सेट है, आप चाहो तो फ़ोटो सेट कर सकते हैं। अब फ़ोटो तो हमने सेलेक्ट कर लिया, इसके बाद सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अलाउ कर देंगे। फ़ोटोज़ यहाँ से आप ऑन कर देंगे, बाकी यहाँ पे गूगल अकाउंट का ऑप्शन है तो ऑन कर देंगे, या कैमरा का, तो फोल्डर भी सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ से, इसके नीचे ऑप्शंस आ जाते हैं। तो देख सकते हैं ये आ चुका है, इसको ऑन कर देंगे, बैक कर लेंगे। तो आपके फ़ोन में एल्बम में जितनी भी फ़ोटोज़ वगैरह हैं वो इस टाइप से कुछ शो करती है, एक के बाद एक ऐसे जूम आउट जूम इन होके शो करती है स्क्रीन पे। ठीक है, तो इस इसको ऑन ऑफ करके प्रीव्यू इसका चेकआउट कर सकते हैं। और ये कब स्टार्ट होना चाहिए, जब आप यहाँ पे फ़ोन चार्जिंग करते हैं तब, या फिर जब फ़ोन को पीसी से कनेक्ट करते हैं तब, या फ़ोन एंड पीसी और चार्जिंग दोनों के लिए आपको ऑन करना है तो आप इस पर क्लिक कर लेंगे और नेवर कर देंगे तो ये हट ही जाएगा। तो मैं इसको चार्जिंग के लिए सिर्फ कर दूंगी, इससे कोई बैटरी का लेना देना नहीं होता है, आपकी बैटरी का कंजप्शन नहीं होता है इससे। तो आप इसको ऑन कर सकते हैं और ऑफ़ कर सकते हैं यहाँ से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।